हरियाणा के परिवहन मंत्री moolchand sharma ने प्रदेश में इलेक्ट्रिक बसों को चलाने के लिए बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रिक बसें और चार्जिंग स्टेशन का टेंडर कर चुके हैं। जल्द ही हरियाणा के 10 जिलों में इलेक्ट्रिक बस चलाने का काम शुरू होगा। वहीं moolchand sharma ने चालान काटने की पावर को लेकर के भी बयान दिया है।
हरियाणा प्रदेश में जितने भी हमारे बसों के अपने जितने भी इलेक्ट्रिकल जो चार्जिंग स्टेशन उनका टेंडर हम कर चुके हैं और जल्दी उन पर काम तेजी के साथ, गति के साथ पूरे जिले में शुरुआत हो चुकी है और जल्दी ही हम पूरे हरियाणा में दस जिलों में इलेक्ट्रिकल बस चलाने का काम करेंगे। और जहां दिल्ली एनसीआर के जो जिले हैं उन सब में और जैसे जैसे डिमांड आती रहेगी, जैसे बसों की रहेगी, वहाँ भी हम शुरुआत करेंगे। जैसे पलवल है, फरीदाबाद है, गुड़गांव है, सोनीपत है, करनाल है, पंचकुला है, अम्बाला है, इस तरह से दस हैं। जी, पहले छियासठ लोग चालान करते, छियासठ लोगों की पावर थी, अब एक सौ चवालीस लोगों को टीआई उनको भी पावर दी है कि वो भी चालान अब कर सकते हैं।